नमस्कार दोस्तों क्लास एट महाराष्टा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चाप्टर नमबर 11 स्टाटिस्टिक्स प्रैक्टिस एट 11.1 की दो कॉश्चन्स इससे पहले जो वीडियो था उसमें हो चुके हैं तो अब हमें कॉश्चन नमबर 3 स्वाल करना है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है कि चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक और शेयर करें और बिल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले हर वीडियो को नोटिफिकेशन मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सके तो कॉश्चन नमबर 3 के आए देखिए तो नमबर आप मेंबर्स इन फोट इन इन फोटी फैमिली इन बिहार आर एस फोलोज बिहार के किसी 40 फैमिली में हर फैमिली में कितने मेंबर्स है वो यहाँ पे दिया गया है तो जो फर्स्ट फैमिली है उसमें एक ही मेंबर है सिकंड फैमिली में सिक्स मेंबर्स है तर्ड फैमिली में फाइव मेंबर्स है फोर्थ फैमिली में फोर मेंबर्स है तो ऐसे यह जो number यहाँ पर दिये गए हैं वो number of members in each family of the BR BR के 40 families के गर में कितने members हैं यहाँ पर दिये गए हैं तो prepare a frequency table and find the mean of members of 40 families 40 families के गर में जितने भी members हैं उनका हमें mean find करना है हैं तो अब देखिए कैसे यहाँ पर हमें हैं कॉलम्स बनाने हैं तो फिर्स्ट कॉलम्स जो होगा वो होगा number of members एकसाई सेकेंड होगा टैली मार्स थर्ड होगा frequency frequency मतलब number of families फिर हमें mean find करने के लिए एकसाई यहाँ पर लेना होगा लेकिन उससे पहले हमें यहाँ पर देखिए यहाँ पर समझना है कि हमने यहाँ पर जो हैं लिए है number of members एकसाई क्यों ली है अब यह जो quantities या numbers दिया गए है observation वो क्या है उनकी heading हम फिर्स्ट कॉलम में यहाँ पर लिखेंगे अब यह क्या है तो number of members in each family हर एक family में कितने members हैं first family में कितने हैं second family में third family में ऐसे यह जो number की संक्या sorry members की संक्या है हर घर में वो कितनी है वो यहाँ पर दी गए तो हमें पहले column में यह लिखना है next column में लिखना है telewars क्योंकि अब यहाँ पर दिखें इस column में कोंसे numbers आएंगे यहाँ सबसे smallest value है वो है one तो सबसे पहले number of members में हमें सबसे अब उपर हमें लिखना है वन फिर उसके बाद जो सबसे greatest value है सेवन है यहाँ पर तो वन से लेकर सेवन तक हमें यहाँ पर numbers लिखना है तो वन टू त्री फॉर फाइव सिक्स और सेवन तो यहाँ पर हम 7 numbers लिखेंगे अब हर एक number के यहाँ पर हमें frequency लिखने है उसके लिए हमें टैली मार्क देना है तो आपको किसे solve करना है दिखिए कभी कभी क्या होता है counting के दर्मेन हम कई number जो हैं वो भूल जाता है या कहीं पर इस हो जाता है तो इसके लिए क्या करना है दो मेतर से आप यह स्वाल कर सकते हैं एक मेतर है यहाँ पर दिखिए फर्स्ट नंबर है उसको उसको अंडरलाइन करना है और अंडरलाइन के बदले में यहाँ पर हमें वन के आगे एक टैली मार्क देना है फिर उसके बाद नेक्स्ट जो नंबर है वो देखना है तो 5 के आगे यहां पर एक टैली मार्क होगा फिर उसके बाद 4 मतलब यहां पर आगे जो नमबर है वो 4 4 के लिए एक टैली मार्क हम यहां पर लगा सकते हैं 4 के लिए एक टैली मार्क तो ऐसे करके यहां पर आप टैली मार्स लगा सकते हैं अब टैली मार्स में क्या होता है कि यहां पर जो नुम्बर से हैं अगर पांच बार टैली मार्क आ जाएं तो उसे कैसे लिखना है यहां पर फाइव फाइव के ग्रूप बनाने होते हैं टैली मार्स के अंदर अब जाके फिर और फाई का ग्रूप ऐसी जितने भी हों उन्हें हमें काउंट करना है अगर दो लाइंस है तो फॉय के बाद दो लैंस हमें लेनी है तो पिर यहां पर कि डिलिइन थे v brush लिए एक मिद्ड़ यह हो गए कि हैंपर आप आंडर लाइन करिए उसके बादले एक प्रेज़ można करें बदले में ट्वार्भ सब्सक्राइक पुर्स की पड़ करें फिर उसके बाद यहां पर जितने विए तो टेली मार्स आये उनको सभी को count करके फिर यहां पे लिखे नंबर frequency का यह होगी एक मितन दूसरी मितन आपर देखें फ्रस्ट नंबर है one तो हमें क्या करना यहां पर one जो है वो कितने times आ गया है one time तो one जहां जहां पर भी है वो कितने टाइम साग्या टू टाइमस दो बार हो गया अब इसके बाद वन ही नहीं तो वन की जो फ्रिक्वेंसी है वो दो यह तो उसके लिए दो टेलेमर्स यहाँ पर लगा दो यहाँ पर लिखो अब कितने टाइम से वो हमें देखना है तो कितने टाइम से देखिए 1 2 3 4 फिर उसके बाद 5 6 7 8 तो 8 टाइमस हमें 2 यहां पर मिल गया है तो 2 को यहां पर 1 2 3 5 5 तो यहां पर होगा 8 तो टो की फ्रिक्रेंसी होगे 8 अब 3 कितने टाइमस है वह चेक करना है तो 3 को यहां पर काउंट करिए तो 3 यहां पर है है 7 तो आप अब काउंट कर सकते हैं तो आप यहां पर तो चलिह हम काउंट कर लेते हैं और तो 3 4 5 6 और 7 तो सात वार यहां पर 3 तो 1 2 3 4 तो यहां पर गरूक्स एंपर सेवन फॉर कितने टाइमस है वो देखिए हम काउंट कर लेते हैं तो फॉर यहां पर देखिए वन टू त्री फॉर फाइव शिक्स सेवन एट तो फॉर जो नुम्बर है वो एट टाइमस है तो यहां पर कितने टाइमस है व्हों देक लेते हैं चलिएं गर्ट टो कर टो ट्री पॉटर है ताफाइव शिक्स तव्यवह तिवाइए रोज ने में और फिर्केंसी दोने ही सेवन लिखना है तो six देखे कितने टाइमस हैं तो six यहां पर है one two three four five तो six five times है तो यहां पर हम six की फिर्केंसी five लिखेंगे और seven देखे कितने टाइमस है वो हमें यहां पर देखना है है seven one two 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 times ही है तो seven की जो फिर्केंसी है वो हमें लिखनी है two तो यहां पर हम लिखेंगे two अब देखें जो फिर्केंसी है यहां पर दीगी है और एक्सकाइब की वैल्य यहां पर है तो हमें एक्साइब अट्वाइब करना है तो वन एंटेट वन एक्साइब करना है तो रिखेंगे आपर two twenty eight sixteen eight seven into three twenty one four in two eight thirty two seven into five 355 into six thirty seven सब्सक्राइब करना है तो इन सभी वैल्यूज की हमें एडिशन करना है तो अब एडिशन तो आपको सभी को आ ही जाएगा तो इसलिए मैं यहां पर डिरेक्ट जो है इन सभी का एडिशन की वैल्यू लिख रहा हूं 156 और जो कैपिटल यहन है नंबर आप यहां पर फैमिली वो 40 हमें कुशन में ही दिये गई है तो इनका जो काउंट होना चाहिए वो 40 ही होना चाहिए तो हमारा जो अंसर है यह काउंटिंग सही है या नहीं है अगर चेक करना है तो प्रिखुएंस की सभी के अडिशन करィ एगर 40 आ जाता है तो 8 मैज यहां उसन 10 प्लस 7 17 17 प्लस 8 25 25 प्लस 7 32 32 प्लस 5 37 यहां पे खुश्टो काउंटिंग में गलत हुआ है हाँ यहां पे हमने जो 6 है वो 6 हमने गलत काउंट कर लिया है 1 2 3 4 5 और 6 6 जो है वो 6 टाइमस है तो यहां पे 6 आना चाहिए देखें अगर काउंटिंग हमारी करेक्ट नहीं आई तो हमारा जो अंसर है वो गलत आने वाला है तो हमें चेक करना है इन सभी केडिशन करके कि हमारा अंसर सही है यह नहीं है अब आसानी से देखें 8 प्लस 2 10 10 प्लस 7 17 प्लस 8 25 प्लस 7 32 प्लस 6 38 प्लस 2 40 काउंटिंग हमारी सही आगे तो अंसर जो है वो सही है तो हमें अगर मीन करना है मीन एकस बार इस इकल टू समिशन एफाइ एकस है डिएड बाग कैपिटल यन फर्मला लिखना है फिर 156 को 40 से डिएड करना है तो देखे 156 और 40 दोनों को 4 से डिएड होगा अगर हमें डिएड करना है तो एक डिजिट चूड कर हमें पॉइंट देना है 3.9 तो 3.9 जो है वो यहां पर मीन आ जाएगा तो मीन मेंबर्स या फिर मीन आप मेंबर्स पर फेमिली इस 3.9 हमें ऐसे अंसर लिखना है तो आप मीन आप मेंबर्स पर फेमिली इस 3.9 तो ऐसे अंसर लिख सकते हैं तो इस वीडियो में इतना है दोस्तों मुझे लग रहा था कि इस वीडियो में दो क्वेशन्स हो जाएं लेकिन एक ही क्वेशन हुआ है तो आगे एक क्वेशन है क्वेशन नमबर 4 जो कि आपको सेम ऐसे ही सॉल्व करना है और टेबल बनाना है फिर उसके बाद टेलिवर्स बनाने है नमबर आपियर्स या फिर जो फ्रिक्रेंसी है वो लिखनी है एक एक साय मुल्टिप्ला करके अंसर लिखना है तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों वीडियो वाच करने के लिए करने है